चलिए जय हिंद दोस्तों, लाइव क्लासेस अटक गई है इसलिए हम इसको अपलोड कर रहे हैं। ये रेशियो की क्लास नंबर तीसरी है, रेशियो की क्लास नंबर तीसरी है। वीडियो को पूरा देखना, अंत तक देखना और हमारे टेलीग्राम Sharma coaching Classes के टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करना। ये आप लोगों के लिए बेनिफिट है, पीडीएफ नोट्स और जहाँ पे लाइव क्लासेस का लिंक यहीं से हम आपको दे सकते हैं। चलेंगे आगे। चलिए क्वेश्चन को आपको समझाता हूँ मैं। ये क्वेश्चन बोल रहा है आपको, क्या बोल रहा है कि तीन हज़ार अड़सठ रुपये को, थोड़ा सा पेन चेंज कर लेता हूँ, तीन हज़ार अड़सठ रुपये को अ ब स में इस प्रकार विभक्त किया गया है कि यदि अ के, यदि इनके भागों में से दस रुपये, चौदह और बीस रुपये कम कर दिया जाए तो शेष धन का अनुपात पाँच छः पाँच छः सात के अनुपात में होगा। इसमें से ब का भाग क्या होगा? इस बात को समझना, इस बात को समझना कि तीन हज़ार अड़सठ रुपये में तीन भाग बनेंगे, एक अ के बनेंगे, ब के बनेंगे और स के बनेंगे। इनमें से अ के भाग से दस रुपया, ब से चौदह रुपया और स से बीस रुपया कम करने की बात कर रहा है। तो टोटल कितना कम करेगा अगर इनको कम करेगा तो, तो आप देखेंगे फोर्टी फोर रुपये कम करने की बात कर रहा है। तीनों को जोड़ेंगे तो फोर्टी फोर आता है, ठीक है। अगर फोर्टी फोर रुपये कम करेगा तो कितना हो जाएगा भाई? यहाँ नॉर्मली आप घटा लीजिए अगर आप बेसिक स्टूडेंट है, four two three zero, three zero two शेष धन बचेगा और जिसका अनुपात कितना हो जाएगा पाँच छः और सात। ये अ का है, ये ब का है, ये स का है। तो इसमें ब का भाग निकालिए ना, तो ब का भाग निकालना है क्या होगा, ब ऊपर ऐड करेंगे पाँच छः ग्यारह सात अट्ठारह। कैसे आया? मैंने पाँच को छः को और सात को जोड़ दिया, छः तीन अट्ठारह, तीन एकम तीन, शून्य शून्य तीन अट्ठे चौबीस। अब यहाँ पे समझना, ये आपका आंसर नहीं है। आपका आंसर बनाते वक्त आपने ब का हिस्सा जो निकाला है उसमें जो ब का भाग आपने चौदह रुपये कम किया था उसको जोड़ के बताएंगे तो ये आपका आंसर बनेगा। यहीं पे लोग गलती करते हैं, आपको गलती नहीं करना है, जरूर ध्यान दीजिए। देखेंगे अगला क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, एक दूध के एक बीस लीटर, देखिए मिश्रण कितना है यहाँ कने समझना, बीस लीटर का मिश्रण है। इस मिश्रण में किसका बात कर रहा है, आपका मिल्क और वाटर की बात कर रहा है, उसका रेशियो है तीन अनुपात एक। अब मैं पहले समझ लेता हूं कि इसमें तीन दूध है और एक पानी है, है ना। तो मैं इसका एक्चुअल क्वांटिटी निकालता हूं मैं, तो बीस में दूध तीन है तो टोटल हो गया चार, चार पंचे बीस। मतलब अगर मिल्क और वाटर का रेशियो देखें तो मिल्क पंद्रह है और पानी कितना है पाँच, तभी दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तीस आएगा, ट्वेंटी आएगा ना।
ठीक है, ये निकालना आपको नहीं आता है तो हिस्सा कैसे निकालते हैं मैंने दो वीडियो पे दिया हुआ है, जाके उसको देखें पहले। अब बोल रहा है इसमें कितना दूध डाला जाए, हमने x दूध डाल दिया कि जो नया रेशियो कितना बन जाता है चार अनुपात एक। बस इसको सॉल्व करो ना भाई, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो एक से करोगे तो यही आएगा, और पाँच इंटू चार करोगे तो कितना आएगा आपका, आएगा ट्वेंटी। एक्स का मान ट्वेंटी माइनस पंद्रह, एक्स कितना आया पाँच, और आंसर क्या आया पाँच। पूछा है कितना दूध डाला गया, हमने एक्स दूध डाले थे, एक्स का मान पाँच है, तो आपको उत्तर कितना आ जाएगा पाँच। बहुत ही सरल तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए इसी में क्वेश्चन देखेंगे। एक मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात पाँच अनुपात आठ है, इसमें छः लीटर पानी डाल दिया जाए तो दूध और पानी का अनुपात अनुपात तीन हो जाता है। पहले वाले मिश्रण में पानी कितना था? समझना, पहले वाला मिश्रण कौन होगा भाई, पहले वाला मिश्रण कौन होगा बताऊं आपको। ये ये आपका मिल्क है और ये आपका वाटर है, ये पहले वाला मिश्रण है। अब छः लीटर पानी डालने के बाद वाला मिश्रण क्या बन जाएगा, समझना, ये पहले वाला मिश्रण में छः लीटर पानी डालने की बात कर रहा है तो मिश्रण का अनुपात कितना हो जाएगा, चार और तीन का अनुपात हो जाएगा। इंटू कर लीजिए, आठ एक्स इंटू तीन और ये फाइव एक्स प्लस सिक्स, आठ तिया चौबीस एक्स और ये पाँच चौक बीस एक्स और ये छः। बस अब यहाँ से घटा लीजिए इसको, सॉरी छः चौक चौबीस है ना, ये हो जाएगा चार एक्स और ये हो जाएगा चौबीस। एक्स का मान निकल के आया आपका छः। मेरे हिसाब से बात समझ आ गई होगी। अब समझना कि पहले वाले मिश्रण में पानी का अनुपात, ये है आपका पहले वाला मिश्रण और पानी का वैल्यू है फाइव एक्स और फाइव इंटू सिक्स कितना हो जाएगा थर्टी लीटर। मेरे हिसाब से आपको बात समझ आ गई होगी। रेशियो क्वेश्चन को आप ऐसे बनाएंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेटर है और ज़्यादा बेनिफिट भी रखता है। ओके, बात समझ आ गई आपको। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। चलिए, एक रुपये पचास पैसे पच्चीस पच्चीस पैसे के तीन सौ अठहत्तर सिक्कों का मूल्य तेरह ग्यारह सात है, तो पचास पैसों के सिक्कों का मूल्य कितना होगा। समझना इसकी, इस चीज़ को यहाँ पे समझना, एक रुपये, अब पचास पैसे के सिक्कों को हमको एक रुपये में कन्वर्ट करना है तो कितने सिक्के बनाएंगे, दो सिक्के बनाएंगे। पच्चीस पैसे के सिक्कों को सिक्कों में कन्वर्ट करना है तो चार सिक्के बनाएंगे। ये हो गया। आप इसको आप कितना है, तेरह अनुपात ग्यारह अनुपात सात के अनुपात में आप इसको ले सकते हैं, किसी प्रकार की आपको कोई समस्या नहीं आएगी। अब इसी अनुपात को आप x के फॉर्म में भी ले सकते हो, बस आप इंटू करते चलिए, आपका उत्तर निकल जाएगा। ये हो जाएगा तेरह एक्स, ग्यारह दूनी बाईस एक्स और सात चौक अट्ठाईस एक्स। टोटल कितना सिक्का है, तीन सौ अठहत्तर सिक्के। ऐड कर दीजिए इसको, ये कितना हो जाएगा आपका, देखिए ये हो जाएगा आपका thirty fifty sixty three X और ये तीन सौ अठहत्तर। बस काट दीजिए, कितने बार में कटेगा, मेरे हिसाब से ये कट जाना चाहिए आपका छः, हाँ छः तिया अट्ठारह, हाँ छः बार में कट जाएगा ये। कितने बार में कट जाएगा, छः बार में कट जाएगा। तो पचास पैसे की सिक्कों की संख्या कितनी है, तो पचास पैसों की सिक्कों की संख्या बाईस एक्स है, इंटू कर दो, ये आपका उत्तर निकल के आ जाएगा। ठीक है, अब तक अगर आपको सिक्के वाले क्वेश्चन समझ नहीं आते थे तो मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन के बाद आप लोग उसको बनाना सीख गए होंगे। ठीक है, देखेंगे, देखो ये है, ये है आपका, ये है आपका एक रुपये का सिक्का, ये आपका पचास पैसे का और ये आपका पच्चीस पैसे का। तो पचास पैसे को सिक्कों का जो है वो बाईस एक्स है ना, मैंने क्या किया है, आपस में मल्टीप्लाई किया है, तो ये बाईस एक्स पचास पैसे के सिक्के का है ना, इस बात को ज़रूर समझना है ना, ये बाईस एक्स पचास पैसे के सिक्कों का है। तो एक्स का वैल्यू छः आया, तो पूछा है पचास पैसों की सिक्कों की संख्या कितनी है, तो कितनी है भाई, एक सौ बत्तीस है ना। और यहाँ पे मैंने क्या किया, सभी पैसों को सिक्कों में बदला, सिक्कों में भाई एक रुपए के यूनिट के इक्वल लाने के लिए अगर पचास पैसे के दो पैसे रखूँगा तो एक रुपये बन जाएगा, और पच्चीस पैसे के चार सिक्के रखूँगा तो एक रुपये बन जाएगा। इसी प्रकार सॉल्व करेंगे सवाल आपसे आराम से इजीली बन जाएगा। ठीक है, मेरे हिसाब से बातें आपको समझ आ गई होगी। ठीक है, क्लियर है, आगे देखते हैं। चलिए अगला देखेंगे। तीन समूह के लड़कों की संख्या का अनुपात दिया हुआ है, कितना है, चार पाँच छः। तीस लड़के प्रत्येक समूह में बढ़ा दी जाए तो अनुपात सात आठ नौ में परिवर्तित हो जाता है। बढ़ने से पहले लड़कों की कुल संख्या, यहाँ पे समझना, ये है आपका बढ़ने से पहले लिख रहा हूँ मैं, रेशियो कितना था, चार पाँच छः, और फिर क्या है, बढ़ने के बाद, बढ़ने के बाद कितना है? सात आठ नौ, ये रेशियो है, समझना है ना। सबको x के टर्म में लेके चलेंगे हम, सबको x के टर्म में लेके चलेंगे हम, तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। ठीक है, अब एक चीज़ समझना कि तीस लड़के प्रत्येक समूह में बढ़ाते हैं तो अनुपात चेंज हो रहा है ना, तीस लड़के प्रत्येक समूह में। अगर आप गौर करो तो इसका गैप कितना है तीन एक्स, इसका गैप कितना है तीन एक्स, इसका गैप कितना है तीन एक्स। तो ये तीन एक्स किसके इक्वल होगा? उन तीस लड़कों के इक्वल होगा, तभी तो सब में तीस तीन एक्स का गैप आया। एक्स का मान कितना निकल के आया? दस। ये बात आपको समझ आनी चाहिए। अब समझना, बढ़ने से पहले लड़के कितने थे, कुल कितने थे? फोर एक्स, फाइव एक्स और छः एक्स, मतलब कितने थे ये? बीस पाँच पंद्रह थे, पंद्रह एक्स थे, और इंटू एक्स का करूँगा तो कितने थे? एक सौ पचास थे। बढ़ने से पहले बोलेगा तो आप इसका इस्तेमाल करेंगे, बढ़ने के बाद बोलेगा तो आप उसका इस्तेमाल करेंगे। ये दोनों चीज़ें आपको समझाती है कि आपको सवाल सॉल्व कैसे करना है। ये एक लाइन याद रखना, यदि तीस लड़के प्रत्येक समूह में बढ़ा दिया जाए तब अनुपात चेंज हो रहा है। पहले अनुपात कितना था? चार पाँच छः का था, अब क्या हो गया? सात आठ नौ का। तो उनका गैप उन तीस लड़कों के गैप के इक्वल होगा, इसलिए हम इस प्रकार से इस क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं। इस वीडियो में इतना ही। तो अगर आप हमारे टेलीग्राम से ज्वाइन नहीं किए हैं तो Sharma coaching classes के टेलीग्राम से ज्वाइन करें, और ये हमारा WhatsApp number है जहाँ से आप लिंक ले सकते हैं। ओके, धन्यवाद, थैंक यू.